SDM Jyoti Maurya और उनके पति आलोक Maurya का जो पूरा मामला है लगातार उलस्टे ही जा रहा है आज एक latest update आया है कहा जा रहा है कि जो आलोक मौरिया है वो उनका कहना है कि वो अपने बच्चों के खादिर माफी मांगने के लिए तयार है और जोती मौरिया से वो माफी मांगने के लिए तयार है और साथ में ही उनका ये भी कहना है कि आप वो चाहते हैं कि मामला सुलज ज हैं उत्तर प्रदेश और पूरे लखनों में शान भी हैं और काफी बड़े पदों पे भी मैम रहे हैं इनका नाम सत्या सिंग है और किसी परीचे के महताज नहीं तो सिधे तौर पर उनके पास ले चलते हैं और इस पूरे मामले पर वो किस नजरिये से देखती है इस पर बात करते हैं मैम आपका न्यूज एटी में बहुत स्वागत है हां थेंक यू देखिए जहां तक जोती मौरिया की बात है और उनके पती की बात है तो सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगी कि हमारा जो संबिधान है उसमें सब को बराबर का हक है और एक यह है कि कभी भी किसी और जोती मौरिया के बीच में जो भी प्राबलम थी या जैसे भी थे इतने दिन तक वो रही उन्होंने पढ़ाया या क्या क्या ठीक है पढ़ाया हर आदमी पढ़ाता है लेकिन जो उन्होंने किया उनके पती ने कि इस तरह से पब्लिक प्लेट्फॉर्म पे आके एक महिल कोई कुछ भी कर सकता था ऐसी परिस्तितियों में जहां पे कि हर आदमी उनको इंगित करके सवाल कर रहे हैं मीम्स बनाये जा रहे हैं और सोसल मीडिया पे तो व्यक्ति की अपनी अपनी स्वतंतरता है उसमें कोई भी उसका हनन नहीं कर सकता है और उनकी प्रॉब्लम थी तो वो घर में समझाते ना घर में माफि मांगते घर में बात करते और जो भी था जोती मौरिया ने मनीश दुबे से शादी नहीं की है दोस्ति कोई बुरी बात नहीं है अगर कोई किसी का समकच्छ है तो एक वो होता है ना कि जो माइंड इंटिलेक्चुल लेवल जो होता है वो भी किसी से मैच करता है, तो आदमी मिलता है, बात करता है, दोस्ती करता है, तो इन सबों को जो की जोती मोरिया के पती ने इस प्लेटफॉर्म पे ला के रख दिया है, कि मुझे नहीं लगता कि दोनों के संबंद नार्मल हो पाएंगे, और जो भी किया है उन्होंने वो बहुत गलत किया है, बहुत ही गलत किया है कि एक महिला जो की समाज में एक अच्छी पोस्ट पे और काम कर रही है कि उसका कैरेक्टर, उसका ब्यक्तित तो इस तरह से उच्छाल के रख दिया है, तो मैं यही कहूंगी कि चाहे वो कितना भी रोए, चाहे कुछ भी करें, जो उन्होंने बिगाड दिया है, वो कहते हैं कि बिगड़ी बात बने नहीं, लाक करो कोई, और रहीमन बिगड़े दूद को मते नमाखन हो, तो उन्होंने इतना बिगाड दिया है कि मुझे नहीं लगता है कि वो दोनों अब कैसे एक साथ रह सकते हैं, एक दूसरे को फेस कर सकते हैं क्योंकि कहा जा रहा है कि आलोक ने अपने ही पैरों पे कुलहाड़ी माली क्योंकि ऐजा पिता उसे नहीं करना चाहिए तो उसकी दो बेटियां है भाविश में जब शादी करेगा तो उसकी बेटियों को ताना मिलेगा कि तुमने तो अपने इज़त इस समाज मुश कि उन्होंने तो अपनी पत्नी की इज़त को उच्छाल के रख दिया मीडिया में तक लिए जुड़ी मेरे साथ मैं लखनों से अंजली सिंग राजपूत नियूज एटिक